भारतीय समाज में महिला को त्याग की मूर्ति कहा गया है। नारी की सहन शक्ति और समर्पण भाव के कारण ही ईश्वर ने उसे जननी यानी कि मां बनने का सौभाग्य दिया। लेकिन कई बार ऐसे उदाहरण सामने आते हैं दोस्तों, जब लगता है कि समाज ही नहीं, महिला का परिवार भी उसके समर्पण भाव का फायदा उठा लेता है। सोशल मीडिया पर एक ऐसा ही कोविड से जूझ रही महिला का फोटो वायरल है, जिसे देखकर आप भी दंग रह जाएंगे। हमारे पुरुष प्रधान समाज में एक मां कभी छुट्टी नहीं लेती। ये वायरल हो रही फोटो इसी का एग्जाम्पल है। इंटरनेट पर एक इस महिला की सराहना के साथ लोगों का गुस्सा सामने आया। सभी परेशानियों के बावजूद वो बहादुरी से उसका डटकर सामना करती है और ये viral photo उसका ताजा उदाहरण है। ट्विटर पर जो फोटो वायरल हो रहा है दोस्तों, उसमें एक महिला किचन में अपने परिवार के लिए खाना बनाती नजर आती है, जबकि वो oxygen support पर है। चपाती बनाते समय महिला के ठीक बगल में एक oxygen concentrator रखा दिख रहा है, जिसके support से वो सांस ले रही है। इस हालत में भी महिला खाना बनाती हुई नजर आती है। कैप्शन में लिखा है, बिना शर्त प्यार इस टू मां, वो कभी ऑफ ड्यूटी नहीं होती। इस फोटो को किसने साझा किया और ये फोटो में खाना बना रही महिला कौन है, क्यों इस हालत में खाना बना रही है, इसका खुलासा नहीं हो पाया। लेकिन माइक्रो ब्लॉगिंग साइट पर यह जमकर वायरल है। इस फोटो ने online आक्रोश पैदा कर दिया। अधिकांश यूजर इसकी इस स्थिति से खुश नहीं थे। प्रसिद्ध गायिका चिन्मयी श्रीपदा ने फोटो पर प्रतिक्रिया व्यक्त की और कहा, क्या यह बिना शर्त प्यार हो सकता है जो महिलाओं को आराम नहीं करने के लिए मजबूर करता है? एक अन्य यूजर ने लिखा, यह प्यार नहीं है, यह सामाजिक संरचना के नाम पर गुलामी है। एक पूर्व पत्रकार है और लेखक गौतम मैंगले ने भी अपनी नाराजगी जाहिर की है। लिखा है, जिसने इस स्थिति में रसोई में काम करने से रोकने के बजाय खड़े होकर यह तस्वीर ली, वो इस मामले में पहला इसकी फोटो खींचने वाला अपराधी है। समाज अगला है। कुछ भी करने के लिए महिमा मंडित करते हैं। कई अन्य लोग भी थे जो viral photo से बिल्कुल भड़क गए थे। वास्तव में कुछ ने यह भी सोचा कि यह मंचन है। एक यूजर ने लोकप्रिय मलयालम फिल्म का जिक्र किया, द ग्रेट इंडियन किचन। वास्तव में यह तस्वीर हमें सोचने पर मजबूर कर देती है कि गृहिणियों के महिमा मंडन के नाम पर यह गुलामी की बेड़ियां तो नहीं हैं। आप इस वीडियो को लेकर क्या सोचते हैं? अगर आपके मन में भी, आपके भी दिमाग में, आपके भी दिल में गुस्सा आ रहा है तो जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और दी HFF अड्डा को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।